DICTATION स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। महोदय, संसाधनों की स्थिति में इधर तेजी से बदलाव आया है, जिस पर ध्यान देना होगा। अलग अलग अवधियों में अपने को प्रासंगिक बनाए रखना भी स्वैच्छिक क्षेत्र के लिए एक अहम चुनौती है। यह स्पष्ट है कि सरकार धीरे धीरे अपना पुनर्गठन कर रही है और बहुत संभव है कि आने वाले समय में वह कई क्षेत्रों से अपने हाथ खींच ले। ऐसा लगता है कि आने वाले समय में पंचायती राज संस्थाएँ अंततः समस्त विकास संबंधी जिम्मेदारियाँ निभाएँगी। ऐसे में स्वैच्छिक संस्थाओं की भूमिका को पुनः परिभाषित करने का प्रश्न उठ खड़ा हो सकता है। स्वैच्छिक संस्थाओं पर पंचायतों के कार्य में सहायता करने और उन्हें विकास को उपयोगी उपकरण बनाने की ज़िम्मेदारी आएगी, जिसके लिए उन्हें अपने को तैयार करना होगा। आधार स्तर पर प्रयोग करने मात्र से ही काम नहीं चलेगा, बल्कि ऐसी स्थानीय संस्थागत विधियाँ विकसित करनी होंगी जो पंचायतों को उपलब्ध संसाधनों का उपयोग करने में सक्षम और समर्थ बनाएँ। पूर्व का दशक स्वैच्छिक क्षेत्र के लिए एक अलग और विशिष्ट पहचान विकसित करने का दशक था। इस दशक में इस क्षेत्र ने ट्रेड यूनियनों, राजनीतिक दलों, सामाजिक आंदोलनों और अकादमिक जगत आदि जैसे समाज के अन्य क्षेत्रों के साथ अपने संबंधों की उपेक्षा की। बदली हुई परिस्थिति में यह स्पष्ट नज़र आता है कि संसाधनों का अधिक कुशलतापूर्वक उपयोग करने और समस्याओं को समग्रतापूर्ण दृष्टिकोण से समझने व हल करने के लिए अन्य क्षेत्रों के साथ सहयोग आवश्यक है। समाज के अन्य क्षेत्र भी इस आवश्यकता को समझ रहे हैं। अतः स्वैच्छिक संगठनों के नेताओं के लिए एक दूसरे के साथ मिलकर काम करने के तरीके व साधन ढूंढना आवश्यक है। विभिन्न क्षेत्रों के दृष्टिकोणों और प्राथमिकताओं में मतभेद या कहीं-कहीं टकराव भी हो सकता है। इसके बावजूद विभिन्न क्षेत्रों के बीच साझीदारी आवश्यक है। इस समय स्वैच्छिक क्षेत्र पर अधिकाधिक दबाव पड़ रहा है कि वह अधिक व्यावसायिक ढंग से काम करें। कुछ लोग व्यावसायिक होने का अर्थ विभिन्न व्यावसायिक लोगों को संगठन में भर्ती करने मात्र से लगा लेते हैं, जो कि व्यावसायिक होने का गलत अर्थ है। स्वैच्छिक संगठनों के लिए व्यावसायिक होने की चुनौती का अर्थ है अधिक सक्षम होना, ताकि वे अपने संसाधनों का फलदायक ढंग से उपयोग कर सकें। इसके लिए यह भी आवश्यक है कि इस बात की स्पष्टता हो कि लक्ष्य क्या है और उसे प्राप्त करने के लिए कब क्या तरीके अपनाए जाते हैं। अध्यक्ष महोदय, मानव संसाधन विकास मंत्रालय की मांगों के संबंध में बोलने के लिए मैं खड़ा हुआ हूँ। शिक्षा की पद्धति के बारे में, उसमें परिवर्तन लाने के बारे में, इस क्षेत्र में हमें जो असफलता हाथ लगी है, उसके बारे में अभी मेरे मित्र ने बहुत कुछ कहा है। दुर्भाग्य की बात यह है कि देश में सभी लोग यह मानते हैं कि शिक्षा में प्रगति नहीं हुई है।
शिक्षा पद्धति में हम आमूलचूल परिवर्तित नहीं हुए हैं, लेकिन फिर भी इस दिशा में कुछ किया नहीं जाता है। ऐसा प्रतीत होता है कि इस विषय में कुछ भी करने की स्थिति में नहीं रहे हैं। स्थिति ज्यों की त्यों चली आ रही है। इतना होने पर भी शिक्षा की मद पर होने वाला जो खर्च है और जो उसके लिए धनराशि आवंटित की गई है, वह भी बहुत थोड़ी है। लेकिन उस पर न जाकर मैं आपका ध्यान इस ओर दिलाना चाहता हूँ कि मर्ज बढ़ता ही गया, ज्यों-ज्यों दवा की वाली कहावत ही आज चरितार्थ हो रही है। जितने ज़्यादा आयोग और समितियाँ बैठी और जितनी ज़्यादा शिक्षा पद्धति के बारे में छानबीन की गई, उतनी ही ज़्यादा बीमारी बढ़ती गई। बीमारी का इलाज न होकर और भी खराबियाँ पैदा होती गई। अभी मेरे मित्र ने माननीय मंत्री का ध्यान एक रिपोर्ट की तरफ दिलाया था। इस तरह की बहुत सी रिपोर्ट हैं। अभी सदस्य महोदय भी एक रिपोर्ट का जिक्र कर रहे थे। रिपोर्ट तो बहुत सी प्रस्तुत हुई हैं, लेकिन मंत्रालय ने उस पर कभी कार्यान्वयन करने की दिशा में कोई कदम नहीं उठाया। अपनी इस हालत को उन्होंने इसी सदन में स्वयं स्वीकार किया है। अपनी विवशता को उन्होंने स्वयं यहाँ प्रकट किया है। समाप्त।